हेलो एरोवन आप सभी का स्वागत है आपके अपनी यूट्यूब चैनल में आज जो मैं आपके लिए वीडियो कंटेंट लाए हुए उर्जा ग्लोबल शेर क्यू फोस नंबर 2021 स्टॉक तू बाइनाओ कल के दिन पर हमने देखा उर्जा ग्लोबल ने आफ्टर मार्केट आज अपने नबर्स डिक्लेर किये डीसेंट नंबर जाए है इस समय लेकिन में चीज है इस स्टॉक के हाइलाइट जो यह करता है वो है इसके इसक कंप पर्टिकर्लर कंपणी पे कोई भी लॉंग टम करजा नहीं है यह most important part है जो fundamental analysis में हम देखते हैं तो exactly कैसे q4 numbers है और इस q4 numbers का implementation आज के दिन पर हमने देखा करीबन यह stock तीन पर परसंट डाउन हुआ था in spite of giving a decent number इस समय लेकिन आगे कैसे इस particular stock में क्या levels होगे क्या resistance होगा वो सब हम जानेगे इस वीडियो में साथ ही में इस वीडियो का कह सकते shareholding pattern पे एक नज़र डालेंगे और कौनसे से लेवल से जहां पर आपको एक बार कह सकते थोड़ा बहुत offloading करना चाहिए और कौनसे से लेवल से जहां पर आपको entry करना चाहिए जिन्नोंने अभी तक entry नहीं किया वह यह सारे analysis से वीडियो में देखेंगे वीडियो पसंद आया तो वीडियो को जरूर लाइक कीजेगा एंड तक इस वीडियो को देखना और exactly इस वीडियो को शेर और सब्सक्राइब करना जितना हो सके ताके आपके साथ और आपके फैमिली और फ्रेंस के सब जो पोर्ट्फोल है वो पूरे मेंडे में कितना पर संटेज आवरेज देखा गया इस पर्तिकुलर स्टॉक में दिलिवरी पर संटेज और कितनी कॉंटिटी देखा गया है पूरे मंत में वो भी हम देखेंगे में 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 वी विल आपके तो चलिए सबसे पहले अगर देखे जाए तो क्यूफोर नंबर पे नज़र डालते हैं तो अगर 31st मार्च 2020 की बात करें तो फिगर था करीबन 2788 के आसपास टोटल इंकम का अगर टोटल इंकम ऐस पर 31st December 2020 यानि quarter 3 की बात करें तो 3445 के आसपास इस पर्टिकलर स्टॉक का इंकम था इस पर्टिकलर कमपनी का इंकम था और अगर 31st December 2021 की बात करें तो उर्जा ग्लोबल का इंकम बढ़कर हो गया 4377 यानि year on year देखें तो 2788 का बढ़कर हो गया 4377 और अगर quarter on quarter compare करें तो 3445 का बढ़कर हो गया 4377 तो का काफी attractive है इस समय पहला जो पाट है balance sheet का पहला जो पाट है quarter 4 के numbers का के income जो है वो year on year भी बढ़ा है साती में quarter on quarter basis भी बढ़ा है उसके बाद expenses की बात करें तो as per 31st March 2020 का expenses देखें तो करीबन 2702 है as per 31st December 2020 यानि quarter 3 के numbers देखें उसमें expenses था करीबन 3385 और इस समय अगर हम देखें तो expenses हो गया है 4,3,2,3 जैसे income बढ़ा है वैसे expenses भी बढ़ा है लेकिन expenses काफी हद तक बढ़ चुका है अगर हम देखें income के सकते proportionately बढ़ा है हर quarter 1 में उसके बाद quarter 3 में और quarter 4 में लेकिन expenses भी quarter 4 के काफी सारे बढ़ चुके हैं तो expenses को थोड़ा बहुत और अगर control में करते तो profit शायद और बहतर हो था उर्जा ग्लोबल का और अगर total profit की बात के तो total profit as per 31st March 2020 की बात करें तो 85 लाक्स के आसपास था उसके बाद अगर 31st December 2020 की बात के तो 60 लाक्स के आसपास है और इस समय अगर हम देखें 31st March 2021 की बात करें तो करीबन 53.5 है और almost 54 लाक्स के आसपास इस पर्टिक्लर कंपनी का प्रॉफिट है आज ओन क्वाटर फोर नंबर यहनि के ऐस पर 31st March 2021 तो अगर देखें यर ओन यर देखें तो compare by default अगर देखें तोटल प्रॉफिट 85 से कम होके 54 आ चुका है और अगर quarter to quarter भी कर देखें compare कर तो 60 लाक्स का आरौन 54 लाक्स के आसप quarter basis पर बढ़ा है लेकिन expenses बढ़ने के इस बढ़ने के कारण जो profit है या total profit जो है वो year on year भी कम दिख रहा है और साथी में quarter on quarter भी कम दिख रहा है profit after tax की बात करें तो same figure आपके screen पर आपको दिख रहा है 85 60 and 54 तो expenses अगर control में किया रख के सकते हैं थोड़ा बहुत और रखते है उल्जा ग्लोबल के company officials तो यहां पर by default कह सकते हैं यहां पर जो profit percentage आप टोटल profit या net profit होता वो year on year बिस भी जादा दिखता और साथी में quarter on quarter basis भी जादा दिखता तो यह कारण है कि यहां पर कह सकते हैं थोड़े बहुत numbers इतने खराब भी नहीं कह सकते लेकिन extraordinary numbers भी नहीं आ December के हिसाब से 31 December 2020 के हिसाब से 0.012 था और इस समय 0.010 यानि almost कह सकते year on year EPS भी कम हुआ है quarter on quarter EPS भी कम हुआ है बद वो expenses के वैजे से हुआ है income के वैसे नहीं हुआ है जब भी अगर income में downfall हुआ तो by default कह सकते हैं company ने performance बढ़िया नहीं दिया लेकिन आपर income बहतरीन हुआ है year on year भी अच्छा बड़ा है quarter on quarter भी बढ़ा अच्छा ऐसे तो by default कह सकते है इस particular stock का जो future implication से वह स्टॉंग और mainly जो पार्ट मैंने वीडियो पोश्ट किया था आप आप लोग अगर मेरी चैनल को देखेंगे तो उसमें पूरा डीटेल अनलसिस उर्जा ग्लोबल पे मैंने किया था और उसमें आपको clear cut दिखाया था कि उर्जा ग्लोबल पे एक रुपे का भी करजा नहीं है तो यह चीज बाइड डिफर्ट आपको क्या सकते खराब इतने नंबर नहीं है जितना expected market ने किये थे जितना expectation आज हमने देखा rally में कि downward rally इस particular stock में आया है करीबन 3% आज के दिन पर यह stock चल रहा था तो इतना कह सकते major breaking खराब news नहीं है इस news particular stock में अभी भी जिन्होंने invest नहीं किया है वो levels में आपको आपको कौन स जिन्होंने अलरड़ी invest किया है करीबन 8 रूपीज, 9 रूपीज और 10 रूपीज के level पे तो वहां पे कहां पे exit करना नाइन पॉन के आस्पास जहां भी जिन्होंन भी invest किया है तो कहां पे exit करना है कहां पे entry लेना है exactly में वो levels बताऊंगा आपको उसके बाद अगर delivery report देख तो 3rd में से लेके 14th में average अगर delivery percentage देखे तो करीबन 60.60% से लेके 70% के आसपा, 71% के आसपास है, पूरे पहले 15 दिन के, पूरे first 15 days of May month में, तो कह सकते delivery percentage 60% के नीचे कभी ये stock में नहीं गया है, तो ये attractive चीज है इस particular stock के लिए, और अगर उसके बाद हम 17th में से लेके 31st में क data देखे, तो उसमें अगर आपको delivery percentage देख रहा है, 73% से लेके lowest जो देख रहा है, next 15 days में of May month, वह 56%, जो था करीबन 18th में को, तो अगर overall देखे, इस particular May month का delivery percentage, इस अबाव 65%, पूरे माइने का कह सकते हैं, और अगर उर्जा ग्लोबल के delivery quantities की बात करते, तो it is almost about 10 crores के आसपा का data देखे, तो करीबन 30,62,000 quantity है, फिर उसके 13,11,00, तो अगर देखे, पूरे मन्त का average देखे, तो it is almost about 15 to 20,20,00 के आसपास पूरे मन्त का average आपको देखे, इस particular stock में delivery quantities का, वन मन चार्ट पैटन की बात के तो वन मन का जो इसका recent blow था, वो करीबन 5.91 के आसपास था, और recent high अगर देखे, तो करीबन 7 रुपे के आसपास recently इसने touch किया था, वान येर चार्ट पैटन की बात करें, इस stock के तो वन येर पहले हम सभी जानते ही stock करीबन 2 रुपीज के आसपास था, और इस गार अगर हाई देखे, तो हम सभी जानते 9 रुपीज के आसपास इसने recently high touch किय जाता करीबन 3 मैने पहले, तो ये stock ने बैतर ही return दिया है, इस particular कह सकते पिछले एक साल में, one of the most favorite penny stocks है, और इस particular stock में जिन्हों ने अभी तक invest नहीं किया है, उनके लिए मैं suitable level काऊंगा, वो है करीबन 6.2 रुपीज के आसपास, यानि 6 रुपया 20 पैसे पे इस stock में entry और करीबन break even के उपर जो भी आपको profit मिल रहे हैं, आप पे थोड़ा बहुत offloading कीज़े, बाकी stocks को hold कीज़े, क्योंकि ये debt free company है, इसके fundamentals काफी अच्छे हैं, आने वाले quarter 1, quarter 2 के results भी काफी बैतर ही नहोंगे, तो ये stocks को hold कीज़े, और quarter 1, quarter 2 के numbers को analyze कीज़े, उसके साब स आप exit कीज़े, कौन से levels पर आपको exit करना है, अगर exactly इस देखे, पहला resistance है, इस particular stock का वो है, करीबन 13.5 रूपीज के आसपास, और दूसरा जो resistance अगर break even पर ये आगया stock वो है, करीबन 16 रूपया 17 पैसे, 70 पैसे के आसपास, यानि कि 16.70 रूपीज के आसपास इस particular stock का second resistance है, नीचे की तरफ जैसे मैंने का 6 रूपया 20 पैसा ये worst come worst scenario stock आ सकता है, इस level पर भी मैं recommend करूँगा, इस level पर भी आप stock में invest कर सकते हैं, अच्छे से hold की जे stock को बहुत ही बैतरी return दे सकता है, या आने वाले समय में आपको, अगर price and volumes की बात करें तो one week का return देखें तो करीबन 2.17 है, one month जिनों ने hold किया, उसको return मिला है करीबन 17.5%, तीन मैने का जिसने hold किया है, करीबन minus 1.40% return है, 1st January से अगर data देखें, 1st January 2021 से देखें, तो करीबन 16% का return मिला है, 1 year से अगर पिछले 12 मैने का return देखें इस particular stock का, तो 183% और 3 साल का return देखें तो करीबन 77%, तो बहुत ह इसका particular stock का कैसकते है, return दिया है, एक ही level, एक ही 3 months के data में आपको यह minus 1.4740 पर देख रहा है, बाकी हर एक आप देखें, 1 week, उसके बाद year on year, 1 year, 3 years, सभी में आपको यह green bars दिखा रहे हैं, उसके बाद अगर volume analysis देखें, तो average अगर volume देखें, इस particular stock का trading quantity का, वो है 32 lakhs, 35 lakhs, 34 lakhs, और अगर delivery percentage देखें, इस particular delivery levels देखें, delivery quantities देखें, तो करीबन 20 से 25 lakh के बीच में हर दिन का इसका delivery quantity है, तो कह सकते है, बैतरी stock है, अब प्रमोटर होल्डिंग की बात कर दो, प्रमोटर होल्डिंग constantly यहां पे 31.55 के आसपास, और 31.97 के मार्च 2020 से लेके, मार्च 2021 का data द दिख रहे हैं, ना ही कोई shares यहां पे प्लेज किया है, promoters ने, FIS की holding की बात के तो FIS का 0.78 से लेके 0.43, थोड़ा बहुत profit booking board में दिख रहे है, since September 2020, लेकिन अभी भी 0.43 का यहां पे stake है, DIS की बात के तो 0.03% से लेके 0.01, तो DIS कह सकते हैं, बहुत ही मामूली holding है, DIS का इस मार्स 2020 से लेके 67.58 as per March 2021 data, तो पूरे कह सकते हैं, साल बर में public shareholding consistent रहा है, और अगर उसके competitors की बात करें, तो वो है उर्जा ग्लोबल के competitors की बात करें, तो Adani Trans, Power Grid Corporation, NTPC, Adani Power, यह सब major कह सकते हैं, competitors यह company के, और अगर recently के, अगर कल का closing देखे हैं, तो करीबन 7.05 का था, और यह stock को hold कीज़े, जैसे मैंने levels बताया, जिन्होंने अभी तक invest नहीं किया है, 6.20 के आसपास worst come with 7,000 यह आ सकता है, यह stock को invest कीज़े, जिन्होंने अलएडी 8-9 rupees के आसपास यह stock को buy किया है, average करने का जो बड़िया मौका है, वो 6.20 के आसपास अगर यह stock आता है, तो वहाँ पर average कीज़े, break even जैसे ही हो रहा है, आपका वहाँ पर थोड़ा बहुत profit लेके, थोड़े बहुत quantity को offload कीज़े, और बाकी को quantity को hold कीज़े, अच्छे से 13.70 पहला level है, और उसके बाद का second level है 16.20 पहला level है, और second level है 16.70, तो यह दो levels पर concentrate कीज़े, और exactly अपना profit book कीज़े, यह stock को hold कीज़े, debt free company है, बहुत ही बड़ी हा returns देगा आने वाले समय में, आशा करता हूँ जो आज का वीडियो आपको पसंद आए, वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को like जरू करना, वीडियो को share करना, चैनल को subscribe करना, चैनल को share करना, ताके आपके साथ आपके family friends का जो portfolio है, वो और भी profitable हो जाए, आपके screen पे आपको मेरा mobile number, मेरा email ID, मेरे social media platforms flash हो रहे है, और साथ ही मेरे website का नाम भी flash हो रहा है, अगर आपको equity में, commodities में, currency में, किसी भी segment में investment करना है, trading करना है, या फिर trading लेना है, तो आप मुझे contact कर सकते हैं, साथ ही आपके existing portfolio में, य या coaching में solution मिल जाएगा, thank you.